देखिए देखिए पहले बार numerical लगाने का तरीका समझ लीजिएगा। हम numerical जब लगाते हैं ना तो हम स्टार्टिंग पढ़ना शुरू कर करके पढ़ लिया, फुल स्टॉप तक पहुंच गए, ठीक, मतलब स्टार्टिंग पढ़ा, फुल स्टॉप तक पहुंच गए विद इन माइक्रो सेकेंड। फिर आंसर देखा, फिर numerical में दी गई डिजिट देखी, फिर देखा डिजिट्स को ऐड करने पर आंसर आ रहा है, नहीं आ रहा, माइनस करने पे, मल्टीप्लाई करने पे, अब ससुरा टेन टू पावर में तो आंसर आता है, तो फिर अंत में टिक लगा लिया। आप फुल स्टॉप तक ना पहुंचिए, केवल आप देखिए दिया क्या गया है। लिखा है a driver of three wheeler, अब थ्री व्हीलर से कोई मतलब नहीं है, वो साइकिल का भी हो सकता है। Moving with the speed of 38 kilometre per hour, क्या दिया गया है, you given है, लिखो गिवन है, given u is equal to 36 kilometre per hour. चूँकि हमको वैल्यू सब एम के एस में लेनी पड़ेंगी, तो किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकेंड में चेंज करने का तरीका क्या होता है, तो वैसे तो हम जानते हैं कि भाई किलोमीटर को करेंगे तो थाउजेंड से मल्टीप्लाई करेंगे और आर को करेंगे तो सिक्सटी इंटू सिक्सटी करेंगे, लेकिन बचपन से हमको पढ़ाते आ रहे हैं फाइव बाई एट्टी से मल्टीप्लाई करेंगे, अठारह दूनी छत्तीस, यानी कि स्पीड क्या दी है 10 मीटर पर सेकेंड। ये ड्राइवर की स्पीड है। Sees a child standing in the middle of the road, वो रोड पर जो है एक लड़के को खड़ा हुआ देखते हैं, फिर सोचता है खड़े होने दो, जाओ <laughs> घुसो जा करके, नहीं पता ऐसे भी ड्राइवर होते हैं। And brings the vehicle to rest at 4 second, यानी व्हीकल को रेस्ट में ले आता है, तो फाइनल स्पीड क्या है, 0। कितने सेकेंड में ले आता है, अरे थोड़ा लैंग्वेज में आप समझिए, ड्राइवर आप चल रहा है, एकदम से लड़के को देखा, अरे दादा ब्रेक मार दिया उसने, तो क्या एकदम से उसी जगह रुक जाएगी गाड़ी? तो कितने सेकंड में रुक गई है, 4 सेकंड में। हमको numerical आता नहीं है ये, हम केवल पढ़ रहे हैं जो गिवन है। अच्छा, to save the child what is the average retarding force of the vehicle, यानी कितना फोर्स लगा रहा है व्हीकल पे। अब फोर्स दो होते हैं ना, या तो फोर्स लगाइए बॉडी को चलाने के लिए या बॉडी को रोकने के लिए, ठीक है। The mass of the three wheeler is 400 K G and mass of the driver is 65 K G, यानी टोटल जो मास उस गाड़ी पर है वो 465 के जी है। तो आप जानते हैं बराबर क्या होता है, एम ए, तो ए चाहिए ना, तो ए निकालने के लिए क्या करें, बाई इक्वेशन कौन सा लगा दें, v is equal to U plus A T. अब देखो दो चीज़ें हैं, आप पहले से जानते हैं रिटार्डिंग है तो आप पहले से यहाँ माइनस अप्लाई कर सकते हैं, आप मत माइनस करिए तो ए की वैल्यू नेगेटिव आएगी, तो नेगेटिव केवल ये इंडिकेट करता है कि रिटार्डेशन हो रहा है, ठीक है। v क्या हो गया आपका, ज़ीरो, यू क्या हो गया आपका टेन, प्लस ए क्या हो गया पता नहीं, टी क्या हो गया फोर, तो ए की वैल्यू क्या आ गई minus ten upon four metre per second square. ये माइनस क्यों आ रहा है? रिटार्डेशन इज देयर, और कोई मतलब नहीं। माइनस से आपको numerical वैल्यू से कोई मतलब नहीं है, ये नहीं कि एफ निगेटिव आ जाएगा। अब रिटार्डिंग फोर्स क्या होगा, तो एफ इज इक्वल क्या होता है एम ए, तो चार सौ पैंसठ इंटू टेन बाई फोर। आप केवल numerical वैल्यू लिखेंगे, इसको कैलकुलेट करो, इसकी वैल्यू कैलकुलेट होके आई है वो one one six two point five, आप देख लीजिए क्या आई है, one one six two point five newton. तो इसमें क्या दिक्कत थी?